हाय फ्रेंड्स, मैं किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही यूनिक और टेस्टी नाश्ता बताने वाली हूँ। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। एक बार हमारे तरीके से बनाएंगे तो बहुत बढ़िया और स्वादिष्ट बनेगा। इडली का बैटर बच जाता है तो आप उसका उपयोग करें, या फिर इसको बनाने के लिए आप दो कटोरी चावल और एक कटोरी उड़द की दाल भिगो दें सात से आठ घंटे के लिए और फिर उसे पीस के तैयार कर लें। फिर उसमें दही या इनो डाल दें खमीर उठाने के लिए। ये इडली बनाई थी हमने, उसका बचा हुआ बैटर है, इसका मैं उपयोग बता रही हूँ। ये हमने थोड़ी सी पत्ता गोभी ले ली है, इसको बारीक किस लिया है, डाल देते हैं। ये हमने एक शिमला मिर्च बारीक किस ली है, इसको भी डाल दिया है हमने। और ये एक प्याज हमने बारीक कटी हुई ले ली है, अब मैं आधी डाल रही हूँ, बड़े साइज की प्याज थी। वन टेबल स्पून करीब इसमें सौंफ डाल दे रहे हैं। सौंफ का टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है इसमें, डाल दिया है हमने सौंफ को। अब इसमें हम थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देते हैं। शिमला मिर्च डली हुई है इसमें, थोड़ी सी लाल मिर्च बुरक देते हैं इसमें, आधी चम्मच से भी कम। हाफ टेबल स्पून जीरा डाल दे रही हूँ मैं इसमें, और इसमें हाफ टेबल स्पून नमक डाल देते हैं, क्योंकि नमक इसमें पहले से भी डला हुआ है। आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं नमक। मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरीके से इसको हम मिक्स कर लेते हैं, इसको मिला लिया है हमने। अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। एक टमाटर बारीक कर लिया था हमने, ये डाल दिया है। आप चाहें तो तवे पे बना लें या अप्पे के सांचे में बना लें। ये मैं अप्पे के सांचे में बना रही हूँ। अप्पे का सांचा गर्म कर लिया है हमने और इसमें ऑयल लगा ले रहे हैं। ऑयल लगा लें अच्छे तरीके से अप्पे के सांचे में और फिर बैटर को डाल दें। ये बैटर हम इसमें चम्मच से डालेंगे। ये टेबल स्पून ले ली है मैंने, टेबल स्पून से हम डाल देंगे, आसानी होगी, टपकेगा भी नहीं और बराबर डालते भी बनेगा। ये सभी सांचों को भर देंगे हम। ये एक बार के में बढ़िया अच्छे खासे अप्पे बनके तैयार हो जाते हैं। ये देखिए मैं डाल रही हूँ, कोई दिक्कत भी नहीं हो रही है, फटाफट डल जा रहे हैं। सारे सांचों को हम भर देंगे फटाफट डाल के। ये देखिए ये सारे सांचों को हमने भर दिया है। अब हम इसको ढक देंगे, दो तीन मिनट के लिए ढक कर रख देंगे।
दो तीन मिनट ढक कर बफने देंगे इसको, फिर हम चेक कर लेंगे। तीन एक मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। हमारे अप्पे बफ गए होंगे। ये देखिए फ्रेंड, धीमी आंच में हमारे अप्पे बहुत बढ़िया बफ चुके हैं। चाकू की सहायता से मैं इनको पलटा दे रही हूँ। चाकू के नुक्के से आप साइड से अच्छे से निकाल लें। ये ऊपर साइड से सूखे से दिखने लगते हैं, मतलब हमारे अप्पे अच्छे तरीके से बफ चुके हैं। एक साइड से बहुत बढ़िया हो गए हैं। इनको हम पलटा के पलटा के दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। आप देखिए मैं पलटा रही हूँ, कितने बढ़िया और कितने आसानी से पलट जा रहे हैं। सारे अप्पों को हम इसी तरीके से पलट देंगे। ये इतने टेस्टी लगेंगे ये इडली के बैटर से बनाए हुए अप्पे बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। इनका टेस्ट भी बहुत यूनिक आता है। ये देखिए कितने आसानी से पलट जा रहे हैं। ये इतने अच्छे तरीके से पलट जाएंगे, टूटेंगे भी नहीं। इसको हमने ढक दिया है। दो मिनट ढक कर और बफा लें तो नीचे से अच्छे से बफ जाते हैं। ये देखिए दोनों साइड सिक जाते हैं। आप पलटा के देख लें उसको, अगर नीचे से भी अच्छे सिक जाते हैं तो ये हमारे अप्पे हो गए हैं। दिख रहे हैं ना बढ़िया। इनको वो सीधा निकाल लेते हैं सांचे में से। ये देखिए बनके तैयार हो गए हैं हमारे अप्पे। आप इसे चटनी के साथ या टमाटर केचप के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। हमें कमेंट करके बताएं।